नमस्कार दोस्तों बिहार टोला सेबग भरती में एक और बड़ा अपडेट आ चुका है एक जिले की और वैकेंसी आ चुकी है तो कौन सी जिले की आई होई है ये हम लोग देखेंगे और जो पहले आवेदन हो चुका है क्योंकि ये 20.08.2023 से ही आवेदन सुरू किया गया थ तो जो पहले आवेदन किये हैं उन लोगों का क्या हुआ मैरिट लिस्ट कहां से देखना है कैसे देखना है ये सब सारी जान करें हम लोग देखेंगे तो सारा कुछ जो है आपको रोजगारविहार.com पे उपलब्ध है तो आकर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इस टो लिस्ट एक लिस्ट दो जारी किया गया था कहां मतलब कहां कितने सीटे थी बाका जिले में तो वो तो जारी किया गया था लेकिन डेट जारी नहीं किया गया था कि कब से ऑनलाइन या ओफलाइन आवेदन होगा ठीक है तो इसका डेट अभी आना बाकी है बाका डिस्टिक गया है और इसमें बताया गया कि कहां कितनी सीटे खाली है कौन सी स्कुल में सीटे खाली है यह आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगा ठीक है इसके अलावा कब आवेधन होगा तो देखे आवेधन वहां का वेगुसराय का पहले ही आया हुआ है आप देखेंगे तो आवेधन को प्राप्ति रसीत देना पंजी के जो रेजिस्टर होटा है प्रिष्टांकन का सत्यापन परखंड सिच्छा पताधी कारद्वारा किया जाएगा यानि जो डेट यहां पर दी गई थी आवेधन करने की वो चार सितंबर 2023 तक दी गई थी ठीक है तो यह तो आपको दिखाया मेरिट लिस्ट का डेट कब का है तो देखिए यहां पर आवेधन प्राप्त करना मेधा अंक जो है 9 सितंबर 2023 को जारी किया जाना था लेकिन अभी तक जो है 28 सितंबर हो चुकी है अभी तक इसका मेधा सुची नहीं आया है यानि कि यहां भी डेट बढ़ होगे यहां पर 27 नो दो हजर तेइस को सेकपूरा डिस्टिक में आये हुई है ठीक है तो कब से आवेधन होगा यहां पर किलिक करेंगे डाउनलोड कर लेंगे और देख लेंगे कि कब से आवेधन होगा कहां कितनी सीटे हैं वो भी बताया गा है देख सकते हैं कौन से टोल में भी आवेधन सुरू कर दिया गया है ठीक है तो आवेधन जो है आप अपने नजदी की जो अस्कूल चिनहित किये गये वो आपको कहा कैसे पता चलेगा कि किस अस्कूल में जमा करना है तो आप अपने परखंड सिछा पताधिकार यानि बीयो से मिल लीजिए बीयो आप को बता देंगे कि कहां पर फॉर्म जमा करना है ठीक है क्योंकि हाल सभी डिस्टिक में अलग अलग जगा पर जमा करना है तो आप अपने जिले का अनुसार अपने परखंड का अनुसार आप अपने बीयो से मिलिए परखंड ब्लॉक में जाके तो आपको पता चल जाएगा कि form कहां पर जमा हो रही है तो जाके आप अपना form जमा करेंगे form कहां से मिलेगा तो form भी देखिए website पर उपलब्द है यहां पर आएंगे सबसे नीचे तो यहां पर आप देखिए application form है यहां से आप download कर लेंगे और download करके भरके आपको जमा करना है इसके साथ आपको certificate जो है certificate आवाशिय परमानपत्र जाती परमानपत्र मोबाइल नमबर पासपोर्ट साइज फोटो अनुगो परमानपत्र अगर आपके पास है तो दीजेगा नहीं है तो नहीं दीजेगा कोई दिकत नहीं है तो form मैंने आपको दिखा दिया सेकुरा district का नया नया अभी 279 2023 को आया हुआ यानि कल के date में ही अब देखे जो पहले आवेदन हो चुका है जैसे कि मैं बात पर पर पटना district की तो 149 2023 को देखे यहां पर इनका जारी कर दिया गया था मेधा सूची देखे यहां पर मेधा सूची पूरा concept block में कितना मेधा स परखंड का मेधा सूची आसानी से यहां से देख सकते हैं अगर आप पटना के हैं तो यहां से इस पे किलिक करेंगे डाउनलोड हो जाएगा तो मेधा सूची देखे बनाया हुआ है कितने पर selection हुआ है यहां पर भी आप देख पा रहे होगे तिके selection तो अच्छा खासा द तो इसी परकार से आपको अपना अपना देखना है तो नया में वही आपका 27,9,23 को सेकपूरा का था जैसा जैसे जो अभी खाली है जैसे कि देखेंगे मधुवनी का खाली है आपका मधेपूरा का खाली है नवादा का खाली है तो यह सब वैकेंसी जो है अभी आने वाली है तो जैसे ही आएगी आपको यहां पर उपलब्द करवा दिया जाएगा तो आकर आप लोग चेक करते रहेंगे इसी परकार से जैसे मैंने आपको पटना का दिखाया इसी परकार से आप है देखिए मुझः परकूर में भी पहले ही आवेदन हो चुका है तो इसका भी देखिए मैरिट लिस्ट परकासित कर दी गई है तो आप देख सकते हैं करके आप यहां परसेंटेज रहेगा उसका चेयन होगा तो आप अपना-पना देख लिजेगा मैरिट लिस्ट में ना तो इसी परकार से देखिए अभी बहुत सारे बैकेंसि आनी है सीता मड़ी का बाकी है फिर आपका देखिए सिवान का आना बाकी है सुपावल का आना बाकी है बैसाली का आना का बाकी है, बैस्चंपारन का बस्चंपारन का आना बाकी है, तो इसी परकर से अभी बहुत सारे जिले जो है बाकी है, तो आकर आप लोग अपना अपना देखी गया का खाली है, बकसर का खाली है, स्वारी बोजपूर का खाली है, बकसर का तो आ गया, अब भुजपूर का देखना है आएगा फिर आपका औरंगाबाद है अरवाल है अरारिया है तो अभी बहुत सारे जिले जो है बाकी है तो आकर आप लोग रेगुलरी चेक करते रहेंगे रोजगारभियार.com पे सब कुछ उपलवद है मैं मिलूगा नेक्स्ट वीडियो में नेक अपडेट के साथ तब तक के लिए बाई जहिन